Hello everyone, welcome back to our channel. तो जो मैं आज की आपके लिए recruitment लेके आई हूँ, अगर आपको पचास हज़ार से एक लाख अस्सी हज़ार तक के बीच में आपको कमाना है तो इस recruitment को डेफिनेटली अप्लाई करो। वीडियो को लास्ट तक देखो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अगर आप फर्स्ट टाइम विजिटर हो तो। तो अपनी वीडियो पे आ जाते हैं। वीडियो जो है वो Food Corporation of India FCI ने अपनी ये जो recruitment निकाली हुई है, इसके अकॉर्डिंगली जो वैकेंसी है वो उस डिफरेंट नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, जिसके बारे में आपको डिटेल में मैं आपको इस वीडियो के बीच में बताऊंगी। आपको करना कुछ नहीं है, आपको जिस सिर्फ वीडियो को लास्ट तक देखना है और इस recruitment के लिए आंखें बंद करके अप्लाई कर देना है, क्योंकि आपको सारी कुछ जितनी भी डिटेलिंग है वो इस वीडियो में मैं क्लियर कर दूंगी। तो ये जो recruitment निकाली हुई है वो Food Corporation of India ने अपनी recruitment निकाली हुई है। इसमें जो नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की मैं बात करूँ तो Assistant General Manager की है वैकेंसीज़ में, Assistant General Manager टेक्निकल की है, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन में थर्टी टोटल पोस्ट हैं और टेक्निकल में ट्वेंटी सेवन पोस्ट हैं। Assistant General Manager अकाउंट्स की ट्वेंटी टू पोस्ट हैं, Assistant General Manager लॉ की एट पोस्ट हैं और Medical ऑफिसर्स की दो वैकेंसीज़ हैं, जिसमें अगर मैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करूँ तो FCI ने टोटल एटी नाइन वैकेंसीज़ निकाली हुई हैं, जिसके अकॉर्डिंगली आप अगर इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हो तो आप इसके लिए डेफिनेटली अप्लाई करो। इसका अगर मैं पे स्केल की बात करूँ तो सैलरी इनकी काफ़ी अच्छी है। Assistant General Manager एडमिनिस्ट्रेशन की सिक्सटी थाउजेंड से वन लाख एटी थाउजेंड तक की है। Assistant General Manager टेक्निकल की सिक्सटी थाउजेंड से वन लाख एटी थाउजेंड तक की है। सिमिलरली अकाउंट्स की भी सेम है और लॉ की भी सेम है और Medical Officer की भी सेम सैलरी है। अगर मैं इसकी नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करूँ तो ऐसे तो उन्होंने एटी नाइन वैकेंसीज़ है, बट एडमिनिस्ट्रेटिव जो एजेंसीज़ हैं FCI की वो वैकेंसीज़ को बढ़ा भी सकते हैं एज़ पर द रिक्वायरमेंट. उनको जब इनकी ड्यूरिंग द सिलेक्शन होगा टाइम पे, तो अगर इनकी वैकेंसीज़ बड़ी होंगी तो ये बढ़ा हुआ भी वैकेंसीज़ अपना इंटीमेशन कर देंगे नोटिफिकेशन ला के। इस नोटिफिकेशन को अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो मैं इसका लिंक दे ही रही हूँ, वहाँ पे आप क्लिक करके इस नोटिफिकेशन को कंप्लीट पढ़ सकोगे। अगर मैं बात करूँ एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की, तो जो Assistant General Manager general administration के लिए आपको आपको चाहिए वो अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हो या बैचलर डिग्री आपके पास और पाँच साल का इंटीग्रेटेड कोर्स का अगर आपने एलएलबी की है, बी एल एल बी, तो आप इस recruitment के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए एक्सपीरियंस कुछ ज़रूरत नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं मांगा हुआ है। नेक्स्ट, अगर आप टेक्निकल में जाना चाहते हो, Assistant General Manager टेक्निकल के लिए अप्लाई करना चाहते हो, तो आपके पास अगर बीएससी है, बीटेक है, ग्रेजुएशन है अगर आपके पास, तो आपको इस recruitment के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। इन दोनों में जो है एक्सपीरियंस की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट, अगर Assistant General Manager अकाउंट्स के लिए आप अप्लाई करते हो तो आपके पास सीए की डिग्री होनी चाहिए। Assistant General Manager के लिए आपके पास फुल टाइम डिग्री होनी चाहिए लॉ में और साथ में एक्सपीरियंस मांगा है इन्होंने। लॉ के लिए इन्होंने एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, बाकी और किसी पोस्ट के लिए इन्होंने एक्सपीरियंस नहीं मांगा हुआ है।
तो नेक्स्ट जो वैकेंसी है वो है Medical Officer की। इसके लिए आपके पास एमबीबीएस की डिग्री होनी चाहिए एक तो, और दूसरा आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो Medical Officer और लॉ के लिए इन्होंने एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, अदरवाइज़ और किसी वैकेंसी के लिए उन्हें एक्सपीरियंस नहीं है। आप फ्रेशर्स हो, आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट हो या आप ग्रेजुएट हो, आप दोनों इस recruitment के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसका जो मोड ऑफ एप्लीकेशन है वो ऑनलाइन है। ऑनलाइन से ऑनलाइन मोड से आप अप्लाई कर सकते हो। आप इनकी जो अगर मैं बात करूँ एज क्राइटेरिया की, तो अगर आपका मैक्सिमम एज लिमिट 35 ईयर्स के बीच में फॉल करते हो, 35 से अंदर अंदर के जो भी बच्चे हैं इस recruitment के लिए अप्लाई कर सकते हो। मैक्सिमम आपका एज लिमिट उन्होंने दिया हुआ है 35 ईयर्स का। इसके अगर मैं सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूँ तो इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा वो ऑनलाइन टेस्ट होगा और साथ में इंटरव्यू होगा उसे ऑनलाइन सिलेक्शन में। अगर मैं बात करूँ ऑनलाइन टेस्ट जो इंटरव्यू है, ऑनलाइन जो पैटर्न है इसका, तो Assistant General Manager का जो पैटर्न है वो 180 क्वेश्चंस का आपको क्वेश्चन पेपर आएगा, जिसको आपको ढाई घंटे में कंप्लीट करना है। इसका जो पैटर्न है टेस्ट का, रीजनिंग आएगी आपको 45 मार्क्स की, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स आएगी 45 मार्क्स के, और मैनेजमेंट एंड एथिक्स 45 क्वेश्चंस होंगे, और agriculture, agriculture economy and computer awareness आपके आएगी 45 मार्क्स क्वेश्चन की। नेक्स्ट अगर मैं Assistant General Manager टेक्निकल की बात करूँ या फिर Assistant General Manager अकाउंट की या Assistant General Manager लॉ, इन सब का सेम सिलेबस रहेगा। जनरल एप्टीट्यूड आएगा आपको, जनरल एप्टीट्यूड में रीजनिंग आ जाएगी, जनरल अवेयरनेस आ जाएगी, मैनेजमेंट एंड एथिक्स आ जाएगा, एग्रीकल्चर एंड इकोनॉमी आ जाएगी आपको। और Medical Officer की अगर मैं बात करूँ तो उसका भी सेम 180 क्वेश्चंस होंगे, ढाई घंटे का पेपर रहेगा और आपको रेलेवेंट डिसिप्लिन में आपको 60 क्वेश्चंस आएंगे। इन सबका सिलेबस तो सेम होगा पर दो पार्ट्स में होगा। पहले पार्ट में जनरल एप्टीट्यूड आएगा और सेकंड पार्ट में रेलेवेंट डिसिप्लिन का आपको 60 क्वेश्चंस आएंगे। अगर मैं बात करूँ कि नेगेटिव मार्किंग की, तो जो आपका पोस्ट कोड ए है, जो आपका जनरल एडमिनिस्ट्रेशन में आपका असिस्टेंट मैनेजर है, तो उसके लिए नेगेटिव मार्किंग नहीं है और ना ही किसी और recruitment के लिए नेगेटिव मार्किंग है। जो recruitment पोस्ट ए है जनरल मैनेजर टेक्नि जनरल एडमिनिस्ट्रेशन में, तो उसमें आपको सिर्फ जनरल एप्टीट्यूड आएगा 180 मार्क्स का। प्लस अगर जो बी सी डी ई बाकी अदर्स पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो तो आपको जनरल एप्टीट्यूड और रेलेवेंट टेक्निकल डिसिप्लिन के बारे में आपको नॉलेज पूछी जाएगी। इस क्वेश्चन पेपर की में आपको कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं मिलेगी, आप अपने जो नॉलेज के अकॉर्डिंगली आप क्वेश्चंस को टिक कर पाओगे। तो एक तो आपको ये ऑनलाइन टेस्ट देना पड़ेगा। अगर आप ऑनलाइन टेस्ट में शॉर्टलिस्ट होते हो तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, और अगर आपका इंटरव्यू क्वालिफाई होता है तो आपकी ये जॉब के लिए जो सिलेक्शन है वो पक्का है, वो डन है। इसका जो एग्जाम डेट इन्होंने दी हुई है वो डेट अभी तक मेंशन नहीं की हुई है, बट मई या जून में आपका एग्जाम हो जाएगा, आपको टाइम भी मिल जाएगा पढ़ने के लिए। तो इसकी जो लास्ट डेट है वो जल्दी हो जाएगी, वो इन्होंने 31 मार्च तक इन्होंने लास्ट डेट रखी हुई है। 31 मार्च से पहले पहले अगर आप अप्लाई कर देते हो तो आप इसके लिए पढ़ भी पाओगे और आपको टाइम भी मिल जाएगा अच्छा सा। अगर मैं इनके एग्जामिनेशन सेंटर्स की बात करूँ तो नंबर ऑफ सेंटर्स इन्होंने बनाए हुए हैं, आप स्क्रीन पे देख सकते हो। अगर आपका आपको सेंटर ढूंढने में भी कोई मुश्किल नहीं होगी क्योंकि आपके सिलेक्टिव स्टेट्स में आपके सेंटर बन जाएंगे एग्जामिनेशन के।
ये सेंटर है इनके। अगर मैं प्रोसेस की बात करूँ कि आपको ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, तो मैं इसका जो वेबसाइट है वो भी आपको दिखा दूंगी, आपको उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आपको उस पर क्लिक करके बस एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन करनी होगी, फ़ी की पेमेंट करनी होगी और डॉक्यूमेंट स्कैन करके अपलोड कर देने होंगे। जैसे ही आप फ़ी पेमेंट करोगे आपका फाइनल सबमिशन हो जाएगा और आप इस recruitment के लिए अप्लाई कर पाओगे। इसको जो एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है। इसकी अगर मैं फ़ी की बात करूं तो थाउजेंड रुपीज़ है जनरल ओबीसी candidates के लिए, और एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी candidates हैं, जहाँ फीमेल candidates हैं, उनको कोई फ़ी नहीं पे करनी पड़ेगी, वो फ़ी एग्जाम्प्टेड है, उनको नील पेमेंट है, out of free of cost उनको ये फॉर्म दिया गया है। सिर्फ जनरल ओबीसी candidates को इस recruitment के लिए थाउजेंड रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। सो एवरीवन, इस वेबसाइट पे जाने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ, आप चाहे तो उस पर क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। ये वेबसाइट आपको कुछ इस तरीके से दिखेगी। यहाँ पे click here for new registration, अगर आपने अभी तक रजिस्टर नहीं किया हुआ है इस एप्लीकेशन के लिए तो आपको सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन करनी पड़ेगी। रजिस्टर करने के बाद आपको अपनी सारी डिटेल्स इसके अंदर फिल करने के बाद, डॉक्यूमेंट स्कैन अपने करवाने के बाद जो फाइनल आपका प्रोसेस रहेगा वो एप्लीकेशन फ़ी सबमिशन का होगा। उसके बाद ही आपका फाइनल सबमिशन हो जाएगा। अगर आपने पहले की रजिस्ट्रेशन कर दी है तो आप यहाँ पे एंटर रजिस्ट्रेशन नंबर जो राइट साइड पे दिया हुआ है उस पर क्लिक करके आपका जो पासवर्ड जनरेट हुआ होगा आपको मेल में आ जाएगा। तो सिक्योरिटी कोड एंटर करने के बाद सबमिट कर दोगे। सबमिट करने के बाद आपका एक नया एप्लीकेशन फॉर्म खुलेगा। एप्लीकेशन फॉर्म में आपको अपनी सारी डिटेलिंग देनी होगी, अपना नाम, एड्रेस, कंटैक्ट, ईमेल एड्रेस, आपको सब पेमेंट करने, अपनी जो पेमेंट है वो देनी पड़ेगी। उसके बाद ही आपका फाइनल सबमिशन होगा। तो ये वेबसाइट कुछ इस तरीके से, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है, आप चाहे तो देख सकते हो। So everyone, this was all about our today's video. काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, recruitment काफ़ी अच्छी है, सैलरी काफ़ी अच्छी है, गवर्नमेंट बॉडी है एक जो आपको recruitment कंडक्ट कराने जा रही हुई है। Thank you so much for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर करना और बेल आइकन को दबा दो ताकि आपको नेक्स्ट जॉब के अपडेट मिलते जाएँ।